नमस्ते दोस्तों, मैं Vijay Thakkar और आप लोगों का सबका स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। अभी आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ तीन चार ऐसे सेटअप शेयर करने वाला हूं जो अभी मतलब आज आप लोग ये मॉर्निंग में वीडियो देख रहे हो तो आज या फिर आने वाले एक दो दिन में आप लोगों को Swing Trading के लिए ध्यान में रखना चाहिए। और इन the last मैं आज आप लोगों के साथ एक ऐसा स्टॉक शेयर करने वाला हूं ना जो ऑलमोस्ट तेरह साल के कंसोलिडेशन के बाद, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो कि ये स्टॉक ने अपने तेरह साल वाले लेवल के हाई को अभी ब्रेक किया है। तो ये स्टॉक हमारे आने वाले संडे वाले वीडियो में ये स्टॉक फीचर हो सकता है, तो ये आप लोगों को मैं एडवांस में बता दूंगा जिसके ऊपर आप ध्यान रख सकते हो। अब आप लोगों को मैं बता दूं कि जनरली हमारे वेनसडे वाले वीडियो जो होते हैं ना वो Swing Trading के रिलेटेड होते हैं। और Swing Trading का मतलब क्या होता है, कोई भी आप ट्रेड लेते हो जो एक दिन से लेके एक हफ्ते के बीच में आपका कंप्लीट हो सकता है, उसे हम लोग Swing Trading बोलते हैं। और Swing Trading में जो भी आपका रिस्क है, फॉर एग्जांपल आप रिस्क लेते हो वन परसेंट, टू परसेंट, थ्री परसेंट, आप जो भी रिस्क लेते हो उसके मल्टीप्लाई में आपका जो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो है वो वन इस टू टू या वन इस टू थ्री होना चाहिए। Generally one is to three risk to reward ratio swing trading के लिए बहुत ज़्यादा होता है, बट वो रेयरली मिलता है। तो अभी मैं आज आप लोगों को है ना कुछ स्टॉक बताने वाला हूं जिसके अंदर सबके अंदर आप लोगों को कुछ ना कुछ लर्निंग भी मिलेगी और एक आइडिया भी मिलेगा कि मैं स्टॉक कैसे सिलेक्ट करता हूं। तो आज का जो हमारा सबसे पहला स्टॉक है वो है आयशर मोटर, और ये अभी आप लोग उसका फ्यूचर का चार्ट देख रहे हो। अभी देखो ये स्टॉक को सिलेक्ट करने का रीज़न, मैं, मैं जो भी Swing Trading के लिए स्टॉक सिलेक्ट करता हूँ ना, सबका रीज़न सेम ही होता है। जो stock all time high breakout पे रहता है या जो स्टॉक सारे टाइम फ्रेम पे स्ट्रॉन्ग रहता है, मैं उसको ज़्यादातर प्रीफर करता हूँ Swing Trading के लिए, because swing trading के अंदर आपकी राइट होने की प्रोबेबिलिटी तब ज़्यादा राइट होती है जब आप स्ट्रॉन्ग स्टॉक में बाइंग वाला ट्रेड करते हो। अगर आपको सेलिंग वाला ट्रेड करना है तो आपको वीक ढूंढना पड़ेगा। अब मैं तो बाइंग वाले करता हूँ तो मैं स्ट्रॉन्ग वाले ढूंढता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो आयशर मोटर है इसने एक ब्रेकआउट करके यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट किया था, उसके बाद ये स्टॉक फेल हो गया, ये हाई मारा और वापस से ये स्टॉक ने नया ब्रेकआउट किया। अभी इसका मंथली और वीकली टाइम फ्रेम हम लोग ने देख लिया, ये तो स्ट्रांग है, पर जो Swing Trading होती है ना वो हमेशा हम लोग डेली टाइम फ्रेम के बेसिस पे लेते हैं, ना ही मंथली ना ही वीकली। हमारे जो ट्रेड प्लान होते हैं वो डेली टाइम फ्रेम के बेसिस पे होते हैं। अभी आप लोग यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से देखोगे कि recently on fourth December Eicher motor के स्टॉक ने ऑलमोस्ट सेवन परसेंट का रनअप लिया था और ये स्टॉक का उस दिन ओपन था three thousand nine hundred and fifty और इसने हाई मारा था four thousand one hundred and eighty nine.
अब इतने अच्छे रनअप लेने के बाद ये स्टॉक सारे सब जगह पे फीचर हो गया रहेगा, सब चैनल्स में और सब जगह पे, तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे या एक दो दिन के बाद यहाँ पे उन्होंने एंट्री ली होगी। बट अभी ये स्टॉक बहुत टाइम से, मतलब करीबन एक हफ्ते से ये स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे आ रहा है। और आप यहाँ पे देख सकते हो जो इसका रैली वाला जो कैंडल का लो है ना, वो कैंडल के पास अभी ये स्टॉक आ गया है। तो यहाँ पे हमारा जो Swing Trading का कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही सिंपल है। ये स्टॉक में जो मोमेंटम है वो ऊपर का है, इसने थोड़ा बहुत कूल डाउन किया, थोड़ा पुल बैक किया, अब ये वापस से ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये लॉन्गर टाइम फ्रेम में स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आप ये स्टॉक को देखोगे, अभी ये स्टॉक जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ th December को सवा चार के आसपास, तब ये स्टॉक चल रहा है 3981 के आसपास। आप इसको ये प्राइस के आसपास बाय कर सकते हो। अगर ये आज का हाई, मतलब जो अभी यहाँ पे आप लोग देख रहे हो विच इज़ 4050, अगर ये वो ब्रेक करता है तो ये स्टॉक और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। और वो टाइम पे आप th December के कैंडल के लो का स्टॉप लॉस रख सकते हो विच इज़ 3962। अगर वो नहीं होता है तो आप अभी इसको बाय कर सकते हो with the stop loss of 3900। और इसमें जो हमारा पहला एक्सपेक्टेड टारगेट है वो 4126 है और इसका टारगेट 4200 से लेके 4300 भी आ सकता है, बिकॉज हायर चांसेस है कि ये स्टॉक अपने अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करेगा। तो ये आज का हमारा एक Swing Trading का स्टॉक है जो मेरे वॉच लिस्ट में रहेगा। दूसरा है टाटा मोटर। अभी देखो टाटा मोटर को भी सिलेक्ट करने में है ना कोई मेरा दूसरा कोई रीज़न नहीं है। ये देखो ये इसका मंथली टाइम फ्रेम है, मंथली टाइम फ्रेम में ये स्ट्रॉन्ग है, वीकली टाइम फ्रेम में ऑब्वियसली स्ट्रॉन्ग है वो, और डेली टाइम फ्रेम में आप यहाँ पे देख सकते हो कि टाटा मोटर अभी एक हाई मारने के बाद कंटिन्यूसली 727.50 का उसने अभी रिसेंटली हाई मारा था और पिछले चार दिन से वो ये हाई को ब्रेक नहीं कर रहा है। तो अगर टाटा मोटर्स 727.50 को आज ब्रेक करता है तो आज आपका ये बाय बनता है और वो टाइम पे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो 713 का। और जो आप रिस्क ले रहे हो, जैसे आप यहाँ पे टेन रुपीज़ का रिस्क ले रहे हो तो आपका फर्स्ट टारगेट ट्वेंटी रुपीज़ और सेकेंड टारगेट थर्टी रुपीज़ आप रख सकते हो। तो ये एक टाटा मोटर में मेरा आज का ट्रेडिंग प्लान है जो मैं आज एग्जीक्यूट करने के लिए देखूंगा। दूसरा एक स्टॉक है वो है कोलपाल। अभी कोलपाल में आप देखो यहाँ पे आपको क्लियरली दिखेगा ये स्टॉक मंथली टाइम फ्रेम में स्ट्रॉन्ग है, ऑब्वियसली मंथली में है तो वीकली में भी होगा, और डेली में बहुत सिंपल है। जो अभी मैंने आप लोगों को टाटा मोटर में समझाया वही कोलपाल में हुआ है। कोलपाल ने रिसेंटली एक अच्छी रैली ली, यहाँ पे उसने एक हाई बनाया, कूल डाउन हुआ, वापस से एक अभी जो आज जिस दिन मैं ये कैंडल बना रहा हूँ उस दिन ये ट्रेड ऑलरेडी एक्टिवेट हो गया है। बट मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये बाय बनता था 2331 के आसपास, अभी ये 2336 के आसपास क्लोज हुआ है। आप इसको बाय करने के लिए देख सकते हो with the stop loss of 2290 और आप इसमें टारगेट लगा सकते हो 2375 या 2400 का। तो ये एक कोलपाल का हमारा ट्रेड है। आप एक चीज़ नोटिस करिए, हम लोग सारे जो ट्रेड प्लान कर रहे हैं वो डेली टाइम फ्रेम पे ही कर रहे हैं। अभी मैं आप लोगों को और एक स्टॉक बताता हूँ जिसका नाम है बजाज फिनसर्व।
पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये स्टॉक को सिलेक्ट करने का रीज़न क्या है। ये स्टॉक का अभी जो चार्ट आप लोग देख रहे हो ना, ये मंथली टाइम फ्रेम का देख रहे हो, ये अपने मेजर ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट करने के लिए आया है और अभी वहाँ पे ही ट्रेड कर रहा है। आप वीकली टाइम फ्रेम पे भी देख सकते हो कि ये स्टॉक अभी अपने बहुत ही बड़े ब्रेकआउट के आसपास ट्रेड कर रहा है और वहाँ पे दो हफ्ते से ट्रेड कर रहा है ये कंटिन्यूसली। अब आप डेली टाइम फ्रेम में देखो, बजाज फिनसर्व यहाँ पे बहुत दिनों से अपने रेजिस्टेंस के पास कंटिन्यूसली डोजीज बना रहा है। अब डोजी कैंडल है ना, वो एक ऐसे प्रिटेंड करते हैं जैसे वहाँ पे बायर्स और सेलर की या तो फाइट हो रही है या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि बायर्स और सेलर दोनों इंटरेस्टेड नहीं है। पर देखो, अब ये स्टॉक जो लेवल के पास खड़ा है ना, उसके मेजर ब्रेकआउट के पास, अगर ये वहाँ से ब्रेकआउट कर देगा तो बहुत सारे डोजी कैंडल का भी हाई ब्रेक कर देगा। तो there is a high probability कि ये स्टॉक में हम लोगों को आने वाले टाइम में एक अच्छा मूव देखने मिल सकता है। तो इसका जो ब्रेकआउट है वो 1724 के आसपास होने वाला है और अगर ये स्टॉक ब्रेकआउट करेगा वो लेवल पे तो आप 1698 या 1690 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। और जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि लॉन्गर टाइम फ्रेम में ये स्टॉक अभी एक अच्छे लेवल की मूव शुरू करने वाला है, तो इसका टारगेट आप 1820 और 1850 रख सकते हो Swing Trading के लिए। अगर आप एक Short term के लिए लेना चाहते हो और इसने ये ब्रेकआउट कंफर्म कर लिया तो आप इसको डेफिनेटली रख सकते हो ज़्यादा रिस्क के साथ, क्योंकि फिर आने वाले टाइम में इसका जो टारगेट है वो ऑल टाइम हाई के भी ऊपर जा सकता है अगर हम Short term की बात करें तो। फिलहाल जो Swing Trading का प्लान था वो मैंने आप लोगों को बता दिया। और एक स्टॉक था जो मैं आप लोगों को आज बताने के लिए सोच रहा था, पर उसने आज के ही दिन बहुत अच्छी मूव कर ली। ऑलमोस्ट 5% से भी ज़्यादा ये स्टॉक ने मूव कर लिया है एच डी एफ सी लाइफ ने। तो अगर ये H D F C life वापस से आपको 690 के आसपास मिलता है तो आप लोग इसमें बाय करने की अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। तो अभी देखो, मैंने आप लोगों को यहाँ पे आयशर मोटर, टाटा मोटर, मैंने कोलपाल के बारे में आप लोगों को बताया, मैंने बजाज फिनसर्व के बारे में बताया। मेरे को वास्कॉन इंजीनियरिंग भी अच्छा लग रहा है, बट उसका कॉन्सेप्ट कुछ अलग है, वो मैं कभी आप लोगों को किसी और दिन समझाऊंगा, क्योंकि उसको ही समझाने के लिए मुझे 10-12 मिनट लग जाएगा। उसके बाद मैंने आप लोगों को एच डी एफ सी लाइफ के बारे में भी बताया कि मैं आप लोगों को आज बताने वाला था, बट उसने आज के दिन में ही एक अच्छी मूव ले ली। अभी जो मेजर स्टॉक है जो आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी Short term इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी दे सकता है, उसका नाम है जिंदाल स्टील। अभी देखो, जिंदाल स्टील का आप लोग यहाँ पे जो चार्ट देख रहे हो ना, ये फिलहाल आप लोग डेली टाइम फ्रेम का देख रहे हो, बट यहाँ पे देखने वाली बात क्या है, आप इसका मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट देखो। अभी मैंने आप लोगों को Swing Trading की बात नहीं कर रहा हूँ, जो Swing Trading के सेटअप मुझे बताने थे वो मैंने आप लोगों को बता लिए। अभी मैं आप लोगों को एक Short term अपॉर्चुनिटी जो मेरे आँख के सामने मुझे दिख रही है, जो अच्छी बन सकती है, मैं आप लोगों को वो बता रहा हूँ। आप यहाँ पे जिंदाल स्टील एंड पावर का चार्ट देख सकते हो। इसने 2010 में हाइज बनाए थे और इसका जो मेजर हाई था वो 796 था, पर आप अगर उसका कंटिन्यूसली एक रेजिस्टेंस देखोगे ना तो वो 754 और 743 के आसपास था।
अब ये स्टॉक अपने वो रेजिस्टेंस को अभी ब्रेक करने आ रहा है। अगर वीकली टाइम फ्रेम में इसने यहाँ पे किंग कैंडल के बेसिस पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया तो ये स्टॉक आने वाले टाइम में एक बहुत बड़ा रिटर्न दे सकता है, क्योंकि अगर आप इसकी रेंज निकाल के फिर ब्रेकआउट के बाद ऐड करोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि इसका टारगेट बहुत बड़ा बन सकता है। तो ये स्टॉक को आप लोग ध्यान दीजिए, अगर इसने फ्राइडे को एक अच्छे ब्रेकआउट के साथ अच्छा क्लोज दे दिया तो ये स्टॉक हमें डेफिनेटली आने वाले तीन चार महीने के लिए हमारे रेडार में रखना चाहिए और उसके बाद आप इसमें स्विंग ट्रेड भी कर सकते हो। और ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, मैंने अभी रिसेंटली th December का हमारा जो Swing Trading का Webinar हुआ था, वो Webinar में मैंने समझाया है कि कैसे आप मल्टी ईयर ब्रेकआउट वाले स्टॉक में जो ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग है उसके अंदर आप Swing Trading करके अच्छी अपॉर्चुनिटी कर सकते हो। और वो जो कॉन्सेप्ट है ना, उसमें मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ। मैं जब भी Swing Trading करता हूँ ना, मैं बहुत सारे अलर्ट्स रखता हूँ। देखो आप लोगों को यहाँ पे अलर्ट दिखेंगे। रिसेंटली कुछ दिन पहले हमारा जो डिक्सॉन का ट्रेड है वो एक्टिवेट हुआ था, तो आप यहाँ पे देख सकते हो उसमें ये डिक्सॉन एक्टिवेट हुआ था 5898 के आसपास। उसके बाद बहुत अच्छा डिक्सॉन में मिला। फिर हमारा टाटा मोटर का भी एक ट्रेड एक्टिवेट हुआ था मेरा, जो टाटा मोटर के ट्रेड में अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि 714.55 पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ। 717 पे बाय किया था, उसका स्टॉप लॉस बहुत नीचे था, पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया तो हम एग्जिट हो गए। और अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि एच डी एफ सी लाइफ का भी मैंने एक ट्रिगर रखा था एक Swing Trading के कॉन्सेप्ट से, वो भी एक्टिवेट हुआ और अभी भी मेरे पास H D F C life hold में है। अभी ऑरो फार्मा का ट्रिगर पॉइंट ये है। तो मैं जनरली क्या करता हूँ, जो भी हमारे Swing Trading होते हैं ना, जो भी मेरे Swing Trading के स्टॉक्स होते हैं, उसमें मैं अलर्ट डाल के रख लेता हूँ, जिससे जब भी वो ट्रेड मेरे लेवल के ऊपर आ जाता है, वैसे मुझे सीधा ट्रेडिंग व्यू से अलर्ट मिल जाता है। आप ट्रेडिंग व्यू में या अपने ब्रोकर के ऐप पे भी अलर्ट रख सकते हो। इसी तरीके से आप एक प्रोफेशनल वे में Swing Trading कर सकते हो। और मैंने आज आप लोगों को एक हिंट भी दे दिया कि Swing Trading करने के लिए कैसे स्टॉक्स को सिलेक्ट करना चाहिए। तो ये सारे वो स्टॉक है जिसके ऊपर आप लोगों को आज ध्यान रखने चाहिए, जैसे आयशर मोटर, टाटा मोटर, कोलपाल, बजाज फिनसर्व और जिंदाल स्टील, जो आप लोगों को आज या फिर आने वाले एक दो दिन में Swing Trading के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं। जिंदाल स्टील Swing Trading के लिए नहीं था, बट फिर भी मैंने आप लोगों को बता दिया। तो बस ये था हमारा ये वीडियो। अगर आप लोगों को हमारा वो Swing Trading का Webinar की रिकॉर्डिंग परचेस करनी है तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे जाके परचेस कर सकते हो। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला कि अभी हम लोग ऑलमोस्ट दो लाख सब्सक्राइबर के पास है और अभी एक महीने में हमारा ये मंथ भी ख़त्म हो जाएगा, न्यू ईयर शुरू हो जाएगा। तो अगर आप लोगों की कोशिश और मेरी कोशिश दोनों की मिलेगी तो हमारे जो सब्सक्राइबर है वो दो लाख भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोगों को मेरे ये वीडियोज़ अच्छे यूज़फुल लगते हैं तो लाइक और शेयर तो ज़रूर करिए, बट सब्सक्राइब भी करिए, जिससे हम न्यू ईयर के पहले पहले हमारे दो लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट कर ले। तो बस ये था मेरा आज का ये वीडियो। मैं मिलूंगा आप लोगों को ऐसे कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।